Good evening, good evening, good evening everybody and welcome to Kreatryx channel my dear friends. We are live. तो बच्चों लाइव आ गए हैं, ठीक है, लाइव आ गए हैं आपके लिए एक और लेक्चर लेके। और जिस यूनिट का आप सबको इंतजार था कि सर power system stability कब कराओगे, कहां कराओगे, तो बेटा आज कराएंगे, अभी कराएंगे और यहीं कराएंगे, ठीक है। आपके सारे सवालों का जवाब लेके आ गए हैं। Lecture number 54 power system stability. तो आज यार स्टेबिलिटी की शुरुआत करेंगे। कुछ बेसिक्स मैं आपको पढ़ाने वाला हूं, जैसे कि बेसिक्स में क्या कवर करने वाला हूं, swing equation. मैं आपसे बात करने वाला हूं swing equation के बारे में कि power system stability के अंदर swing equation कैसे आती है, swing equation का रोल क्या होता है, ये सारी बातें डिस्कस होंगी आज इस वीडियो के अंदर, ठीक है। तो चलिए शुरू किया जाए। सबसे पहले let me introduce myself my dear friends. My name is Ankit Goyal. I got AIR 1 twice in GATE in 2014 and 2018. I was awarded the President of India Gold Medal in the year 2013 when I graduated from IIT Indore. Till date, my dear students, I have trained more than 1 lakh student in the online and the offline classes. And presently, I am working as a director at Unacademy for GATE department. लेकिन यार देखो, ये सब क्रेडेंशियल अपनी जगह सुनने में अच्छा लगता है, देखने में अच्छा लगता है। What matters the most is our revolution, is the thinking, is the intent that we have. क्या इंटेंशन है भाई हम लोगों का? हम लोगों का इंटेंशन है कि इस साल gate के अंदर 1 से 100 तक सारी रैंक्स ऑक्यूपाई करनी है, सारी रैंक्स ऑक्यूपाई करनी है। इस बार हिस्ट्री क्रिएट करना है बेटा gate 2021 के रिजल्ट में। और उसी चीज को, उसी विजन को ले जाते हुए हम लोग दिन रात एक करके मेहनत किए जा रहे हैं। और बच्चों आप लोगों के लिए एक के बाद एक फ्री इनिशिएटिव लाते जा रहे हैं ताकि मेरा कोई बच्चा जो Subscription अफोर्ड नहीं कर सकता वो पीछे ना रह जाए, उसको एक बार भी ये ना सोचना पड़े कि यार अगर मुझ पे पैसा होता तो शायद मैं भी कर लिया होता। तो बेटा ये जो मनी वाला फैक्टर है ना, ये रिमूव कर दे रहा हूं। आपकी लाइफ में एक रिसोर्स, आपका मनी कभी भी एक कंस्ट्रेंट नहीं होगा, कभी भी कंस्ट्रेंट नहीं होगा। आपको, आपको best of the best content मिलेगा एंड that to free, ठीक है। इसके अलावा मेरे भाई अब देखो, आपको यूट्यूब पे तो मिल ही रहा है फ्री कंटेंट, लेकिन साथ-साथ Unacademy प्लेटफॉर्म पे भी आपको फ्री कंटेंट मिलता है। कैसे? इन द फॉर्म ऑफ, बेटा in the form of test series, in the form of special class, in the form of practice session, in the form of Unacademy combat quizzes. तो इतनी सारी चीजें यार आपको मिलती हैं फ्री ऑफ कॉस्ट प्लेटफॉर्म पे। आपने करना कुछ नहीं है, बस Unacademy ऐप मोबाइल के अंदर इंस्टॉल करनी है, प्ले स्टोर और ऐप स्टोर दोनों पे अवेलेबल है। उसमें अपना अकाउंट क्रिएट कर लेना और वो पूछेगा आपको किसने बुलाया जो यहां चले आए, तो आप बताएंगे अंकित सर ने बुलाया। कैसे? By using the code Ankit ESE, बस इतना, ठीक है। आपका एक फ्री अकाउंट एनेबल हो जाएगा। अब जितने फ्री इनिशिएटिव बेटा हम लाते हैं, सारे फ्री इनिशिएटिव्स का आप हिस्सा बन सकते हो और बिना एक सिंगल रुपी स्पेंड किए आप एक बेहतरीन रैंक ला सकते हो। अब देखो यार, अगर मेरी क्लासेस पसंद आती है, मुझसे और पढ़ना चाहते हो तो मेरे बच्चों इस लिंक पे जरूर जाना, tinyurl.com/ankitese। इस लिंक पे आपको क्या मिलने वाला है? इस लिंक पे आपको मिलेंगी मेरी सारी स्पेशल क्लास जो मैंने आज तक ली है या जो मैं आगे लेने वाला हूं। अब देखो, जैसे कल से मैं स्टार्ट करा रहा हूं, कल से मैं स्टार्ट करा रहा हूं ईएमटी के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन चार बजे, चार बजे ईएमटी के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन लगाएंगे और वो आपको मिल जाएंगे अपकमिंग स्पेशल क्लासेस में। इसके अलावा मेरे भाई, इसके अलावा सब्जेक्ट बाय सब्जेक्ट फोल्डर में आपको मिलेंगी सारी क्लासेस की इन्फो और डेली रात साढ़े आठ बजे आपको एक प्रैक्टिस क्वेश्चन की क्लास लगाई जाती है, जिसमें अभी हम प्रैक्टिस कर रहे हैं machine, power electronics and power system. तो यार इन सब इनिशिएटिव्स का हिस्सा बनना है तो इस यूआरएल पे जरूर जाना, यहां सारी इन्फो प्रोवाइडेड है। इसके अलावा देखो यार, इंडिया की सबसे पहली वीडियो बुक बना दी है, आपको लिंक याद हो जाना चाहिए इसका, बस ये ध्यान रखना ये गेट लाइव अपर केस में डालना है बेटा, लोअर केस में नहीं। और इस लिंक पे आपको मिलेंगे सारे इस चैनल के videos, lecture by lecture, chapter by chapter, subject by subject. तो जो सब्जेक्ट में आपको वीकनेस लगती है, जो चैप्टर, जो टॉपिक में वीकनेस लगती है, वो पूरा यहां से कवर कर सकते हो फ्री ऑफ कॉस्ट। तो बेटा ये आपके लिए एक एनसाइक्लोपीडिया क्रिएट कर दिया है gate preparation का। इसके अलावा देखो recently started crash courses, Vishal sir ने बेटा अभी रिसेंटली स्टार्ट किया प्रोबेबिलिटी एंड रैंडम वेरिएबल, इसकी क्लास चलती है सुबह नौ बजे और साढ़े दस बजे। शंकर सर ने स्टार्ट किया नेटवर्क एनालिसिस, सर ले रहे हैं साढ़े पांच बजे। पंकज सर ने बच्चों स्टार्ट किया है कंट्रोल सिस्टम और सर ले रहे हैं चार बजे। तो ये सारी क्लासेस आपको अटेंड करनी है। और अब आपको डेली शेड्यूल बताया जा रहा है पूरे लेक्चर्स का, तो शेड्यूल फॉलो करके सारे लेक्चर्स को देख डालो। इसके अलावा यार इस संडे होने वाला है महा मैराथन संडे, महा मैराथन संडे। इसके अंदर आपको सुबह शुरुआत करेंगे Pankaj sir Z transform cover करने से, उसके बाद आएंगे रमन सर ट्रांजिएंट एनालिसिस लेके, फिर आने वाला हूं बेटा मैं पावर सेमीकंडक्टर डिवाइसेस लेके, और रात में आने वाले हैं वरुण सर लेके रिवीजन ऑफ इंडक्शन मशीन। तो यार महा मैराथन होने वाली है, क्योंकि बेटा अब, अब हम ये मान लो एंड गेम में आ गए हैं, अब हम अपने, अपने मैराथन की लास्ट माइल दौड़ रहे हैं और इस माइल को सबसे तेज दौड़ना पड़ेगा, तभी ये रेस जीत पाओगे।
देखो यार, अगर आपको और तेज दौड़ना है तो आप प्लस का हिस्सा बन सकते हैं, जहां आपको मिलेंगे सभी टॉप एजुकेटर की लाइव क्लास, उनकी टेस्ट सीरीज, उनके वीकली टेस्ट, उनके डेली प्रैक्टिस क्वेश्चन जिनको हम कहते हैं डीपीपी, और आपको मिलेगा प्रैक्टिस क्वेश्चन, प्रैक्टिस क्वेश्चन। और बेटा हर संडे होता है टेस्ट, ताकि ये जज कर पाए कि पीछे जितना पढ़ा दिया उसमें कितनी तैयारी है। तो ये सारी चीजें आपको मिलती हैं एक ही Subscription में प्लस। और प्लस में बेटा सिर्फ कोर्स कंप्लीशन की गारंटी नहीं है, कोर्स कंप्लीशन इंग्लिश हिंदी दोनों भाषा में टॉप एजुकेटर्स से along with revision practice everything एक ही Subscription में। और बच्चों 21 दिसंबर से यानी मंडे से हम स्टार्ट कर रहे हैं GATE 2022 और GATE 2023 के बैचेस, ठीक है। तो इनका हिस्सा अगर बनना है यार तो सिंपल सा तरीका है, कोड लगाओ अंकित ESE और जल्दी से आ जाओ Unacademy पे। आप आइकॉनिक पे भी जा सकते हो यार, आइकॉनिक बड़ा भाई है प्लस का। आइकॉनिक आपको देता है एक पर्सनल कोच जो कि आपको day in day out guide करता है रिलेटेड टू प्रिपरेशन, आपकी पूरी स्ट्रेटेजी बनवाता है। इसके अलावा आपको देता है टीचर से स्टडी बूस्टर सेशन। हर दो हफ्ते में मैं आइकॉनिक वाले बच्चों के साथ पर्सनली इंटरेक्ट करता हूं, स्टडी मटेरियल एक्स्ट्रा मिलता है, टेस्ट के एनालिसिस में आपकी स्ट्रेंथ वीकनेस अलग से बताई जाती है, और बच्चों साथ ही साथ सेम डे आपका डाउट भी आंसर किया जाता है। तो बच्चों कोड एक है काम अनेक है, ठीक है, कोड एक है काम अनेक है, और इससे फ्री प्लेटफॉर्म प्लस और आइकॉनिक सब ओपन हो जाता है। अब यार जल्दी से इस सेशन का कोड लगा दो और हम शुरुआत कर देते हैं स्टेबिलिटी स्टडी की। हम लोग स्टार्ट कर देते हैं आज का स्टेबिलिटी एनालिसिस, बट जल्दी से मेरे बच्चों कोड लगा दो इस सेशन का। सेशन का कोड क्या है, मेरे कंप्यूटर का पासवर्ड क्या है। और अभी बेटा एक चीज बताओ, जितनी भी मैं क्लासेस लेता हूं तुम्हारा कमेंट सिर्फ और सिर्फ बाकी सब्जेक्ट पूछने के लिए क्यों आता है? कभी ना कोई तुम्हें डाउट आता है, कभी ना कोई क्वेश्चन ऐसा होता है जो फंसे। तुम्हारा डाउट बस क्या होता है, बाकी सब्जेक्टों में बाकी सेशंस में क्या चल रहा है, करना क्या चाहते हो। चल बाकी लोगों ने तो बोल दिया भाई लेट्स क्रैक इट, तो लेट्स गेट स्टार्टेड। यार देखो बात है स्टेबिलिटी की, तो बेसिक से उठाएंगे एकदम। स्टेबिलिटी क्या होती है यार? स्टेबिलिटी सिस्टम के अंदर या किसी सिस्टम को स्टेबल तब बोला जाता है जब वो सिस्टम, जब वो सिस्टम अपने पोजीशन से डिस्टर्ब होने के बाद अगर वापस आ जाए, that is said to be stable, that is said to be stable. देखो जैसे मेरा पेन है, एक पेन मैं लेता हूं, ये पेन दिख रहा है। अब देखो यार, ये पेन है, इसको मैंने डिस्टर्ब किया, वापस आ गया, डिस्टर्ब किया, वापस आ गया, डिस्टर्ब किया, वापस आ गया। तो this is a stable system, just like a pendulum. Pendulum को आप कभी भी मूव कराओगे तो it will return to its original position. Such a system is called as stable. बात समझ आ रही है कि स्टेबल सिस्टम क्या है यार? स्टेबल सिस्टम वो है जो अपनी पोजीशन से डिस्टर्ब होने के बावजूद it comes back to its original state. अब आप कहोगे सर ये तो आप फिजिक्स वाली डेफिनेशन बता रहे हो, इसमें power system कहां है? बेटा power system में भी स्टेबिलिटी की वही डेफिनेशन रिटेन्ड रहती है जो कि आपकी फिजिक्स में है। तो सर power system में पेंडुलम थोड़ी है जिसे हिला देंगे और वो लौट आएगा। नहीं बेटा, power system में सिंक्रोनस मशीन का रोटर है। सिंक्रोनस मशीन के रोटर को अगर डिस्टरबेंस मिली और वो वापस अपनी ओरिजिनल स्टेट में आ गया तो then it is said to be stable. तो वहां मैकेनिकल पार्ट की बात होती है। देखो इस स्टेबिलिटी में जो डिस्टर्बेंस दे रहे हैं वो तो मैकेनिकल है ना, इसीलिए क्या होता है सिंक्रोनस मशीन के अंदर जब स्टेबिलिटी की बात होती है तो उसके मैकेनिकल पार्ट के बारे में बात किया जाता है। ध्यान से समझना। अब देखो जब आपने इलेक्ट्रिकल मशीन कवर किया है मेरे दोस्त, तब आपने ज्यादा फोकस किया है मशीन के इलेक्ट्रिकल वाले पार्ट पे, मैकेनिकल पार्ट पे नहीं। लेकिन अब जब स्टेबिलिटी की बात करेंगे तो हम वर्क करेंगे मशीन के मैकेनिकल पार्ट पे, ठीक है, मशीन के मैकेनिकल पार्ट पे। ये बात क्लियर है? अब ध्यान से समझना यार, यहां पे बात की जाती है मशीन के रोटर की स्टेबिलिटी की, मशीन के रोटर की स्टेबिलिटी की। आयुष मेरे भाई क्या होता है, अर्थ के अंदर जो रिएक्टेंस होती है वो बहुत ज्यादा आ जाती है due to charges inside the earth surface या due to core of the earth. तो रिएक्टेंस ज्यादा आ जाने से उसकी इंपिडेंस हाई हो जाती है। इंपिडेंस हाई होने से अगर अर्थ का रिटर्न कंडक्टर बनाओगे तो रिटर्न पाथ में इतनी हाई इंपिडेंस होगी कि करंट ना के बराबर आएगा। ये मैंने बताया था, ठीक है। इंपिडेंस हाई होगी तो करंट गिर जाएगा ना। बट ये सब इस टॉपिक से रिलेटेड नहीं है, अभी इस टॉपिक पे वापस आ जाओ। तो हमें क्या करना है भाई, ध्यान से सुन लो। अब हमें रोटर को डिस्टर्बेंस करना, डिस्टर्ब करना है, और रोटर अगर अपनी ओरिजिनल स्टेट में वापस आ गया तो it is said to be stable. अब यार देखो कितनी तरह की स्टेबिलिटी होती है बेटा, तीन तरह की स्टेबिलिटी होती है। पहली होती है वोल्टेज स्टेबिलिटी। अब वोल्टेज स्टेबिलिटी क्या है कि आपके सिस्टम के किसी भी बस पे जो वोल्टेज है वो आपकी रेटेड वोल्टेज से 5% के अंदर रहे, then it is said to be voltage stability. Rated voltage के कितने रेंज में रहे, प्लस माइनस पांच, यानी कि अगर रेटेड वोल्टेज 1 केवी है तो 995 वोल्ट से 1005 वोल्ट तक अगर आपकी वोल्टेज लाई कर गई, नहीं सॉरी 950 से 1050, ठीक है, 950 से 1050 तक अगर लाई कर गई तो that is said to be a voltage stable system. ठीक है, ये जो यार 5% का क्राइटेरिया है ना, ये ग्लोबल या यूनिवर्सल क्राइटेरिया आप कह सकते हो, ये अक्रॉस द वर्ल्ड फॉलो किया जाता है। ठीक है, दूसरी स्टेबिलिटी होती है यार फ्रीक्वेंसी स्टेबिलिटी। जैसे मान लो सिस्टम की फ्रीक्वेंसी 50 हर्ट्ज है तो कितना डेविएशन अलाउड है, कितना डेविएशन अलाउड है, that is plus minus one percent, यानी 49.5 से लेके 50.5 तक, 49.5 से लेके 50.5 तक वेरिएशन अलाउड है। अब आपको पता है सर फ्रीक्वेंसी बदलेगी क्यों? क्योंकि बेटा अगर आपने सिंक्रोनस के अंदर ड्रूप पढ़ा हुआ है तो ड्रूप के अंदर आप क्या जानते हो, जैसे जैसे मशीन पे लोड बढ़ता है उसकी फ्रीक्वेंसी डिक्रीज होती है, that is called as a droop, that is called as a droop. ठीक है, तो लोड बढ़ने से फ्रीक्वेंसी गिरेगी, that is meaning of droop. तो फ्रीक्वेंसी बदल सकती है, फ्रीक्वेंसी बदल सकती है, लेकिन 1% से ज्यादा नहीं। तीसरी स्टेबिलिटी जिसके बारे में आज हम ज्यादा बात करने वाले हैं इस चैप्टर में, जिसके बारे में बात करेंगे, दैट इज एंगुलर स्टेबिलिटी। आप जानते हो रोटर एंगल या पावर एंगल कहलाता है डेल्टा, तो डेल्टा शुड बी स्टेबल, यानी डेल्टा को अगर डिस्टरबेंस मिले और वो वापस सेटल हो जाए तो it is said to be angular stability. Angular stability का मतलब है रोटर का जो एंगल है उसको अगर डिस्टरबेंस दे दी गई और वो वापस से सेटल हो गया, then it is said to be angular stability. अब देखो वोल्टेज स्टेबिलिटी के बारे में ऑलरेडी हम लोग काम कर चुके हैं। कहां? जब हमने पढ़ा था वोल्टेज कंट्रोल, तो वोल्टेज स्टेबिलिटी के बारे में काम किया था। फ्रीक्वेंसी स्टेबिलिटी पे काम कर चुके हैं जब हमने बात की थी फ्रीक्वेंसी कंट्रोल की। और अब बात करने वाले हैं भाई एंगुलर स्टेबिलिटी की। अब किसके बारे में बात करने वाले हैं? एंगुलर स्टेबिलिटी के बारे में, जहां देखेंगे रोटर के एंगल की स्टेबिलिटी कैसे डिफाइंड होती है। अब यार देखो एंगुलर स्टेबिलिटी जो होती है ना, तीन कैटेगरीज में डिवाइडेड है। पहली कैटेगरी है स्टेडी स्टेट स्टेबिलिटी। तो यार स्टेडी स्टेट स्टेबिलिटी के अंदर it refers to the maximum power transfer capability of a system. याद करो मैंने आपको बताया भी था कि जो पी मैक्स होता है, जो पी मैक्स होता है that is also called as steady state stability limit, triple S L, steady state stability limit, triple S L बोलते हैं, ठीक है। इसीलिए स्टेडी स्टेट स्टेबिलिटी की जब स्टडी की जाती है तो बात की जाती है कितनी मैक्सिमम पावर बच्चा आप डिलीवर कर सकते हो। फिर आती है ट्रांजिएंट स्टेबिलिटी। यहां बात करते हैं अगर कोई लार्ज डिस्टर्बेंस आ जाए, जैसे मान लो फॉल्ट आ गया, कोई ट्रांसमिशन लाइन डिस्कनेक्ट हो गई, कोई ट्रांसफार्मर डिस्कनेक्ट हो गया, कोई बड़ी बड़ी समस्या अगर सिस्टम में आ जाए, बड़ी डिस्टर्बेंस आ जाए, तो क्या सिस्टम सिंक्रोनिज्म में रहेगा या सिस्टम सिंक्रोनिज्म लूज कर जाएगा? अगर ये आपने जज कर लिया तो उसे कहते हैं ट्रांजिएंट स्टेबिलिटी। तो transient stability is the study of large disturbances, बड़ी डिस्टर्बेंस, बड़ी घटनाओं पे आधारित है, ठीक है। तो यहां पे क्या लिखोगे? It relates to large disturbance. तो लार्ज डिस्टर्बेंस किसकी वजह से आ सकती है? फॉल्ट की वजह से, ठीक है भाई। अब इसके बाद तीसरी होती है डायनामिक। डायनामिक में क्या होता है कि छोटी छोटी डिस्टर्बेंस लगाते हैं और बार बार लगाते हैं। जैसे तंग करता है ना बच्चा कभी कभी आके बार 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 ऐसे उंगली करता है, ऐसे ही सिस्टम में बार बार उंगली की जाती है, यानी सिस्टम को बार बार डिस्टर्ब किया जाता है, सिस्टम को बार बार डिस्टर्ब किया जाता है और उस प्रोसेस को कहते हैं डायनामिक स्टेबिलिटी। क्या कहते हैं? डायनामिक स्टेबिलिटी, ठीक है भाई। तो it refers to small but continuous disturbance. तो बेटा हमें जो है ना, हमें डायनामिक स्टेबिलिटी के बारे में बात नहीं करनी है। इस टॉपिक में मैं आपसे बात करूंगा दो स्टेबिलिटी को लेके, स्टेडी स्टेट और ट्रांजिएंट। नरवरिया बेटा, केजर हफीज सर ऑलरेडी Unacademy पे पढ़ा रहे हैं, कहां लेके आओगे उन्हें अलग से? ऑलरेडी काफी टाइम से वो Unacademy से जुड़े हैं, काफी सारे सब्जेक्ट डील कर रहे हैं, ठीक है। अमृत यार, lightning is not a stability study, समझो बात को। स्टेबिलिटी स्टडी में हम ये पढ़ रहे हैं अगर सिस्टम में डिस्टरबेंस आई तो वो डिस्टरबेंस के बाद सिस्टम स्टेबल होगा या नहीं। ये नहीं कि बिजली गिरा के चेक कर रहे हैं, समझ रहे हो? वो तो एक्चुअल फॉल्ट हुआ, वो तो ओवर वोल्टेज हुआ, हम यहां फॉल्ट कर नहीं रहे हैं। हम क्या देखना चाहते हैं, इन केस अगर फॉल्ट आए, इन केस अगर डिस्टरबेंस आए तो क्या होगा, यानी पहले से तैयारी कर रहे हैं। जैसे घर के बाहर बादल हो रहे होते हैं तो आप पहले ही छाता लेके निकलते हो ना यार कि बरसात आ जाएगी। सेम वे सिस्टम के अंदर सिस्टम बनाते हुए पहले से एनालाइज कर लो कि क्या घटना घट सकती है। अगर ये आपको क्लियर है और आप इसके अनुसार सिस्टम बनाओगे तो बहुत फायदा होगा आपको, ठीक है। चलो अब देखो यार, steady state versus transient stability की अगर बात करें, स्टेडी स्टेट के अंदर देखो बहुत छोटा डिस्टर्बेंस है। देखो ये वाला जो ग्राफ है ना, इसे हम कहते हैं पावर एंगल कर्व, जो आप मशीन में भी पढ़ते हो, पढ़ते हो ना मशीन में पावर वर्सेस डेल्टा, मैंने power systems में भी पढ़ाया है। तो देखो यहां जो डेल्टा है ना वो बहुत छोटा ऑसिलेट कर रहा है, डेल्टा बहुत कम रीजन में ऑसिलेट कर रहा है, देख रहे हो। तो यहां डेल्टा के वाइब्रेशन छोटे हैं, लेकिन मेरे भाई यहां पे देखो ट्रांजिएंट स्टेबिलिटी में काफी लंबा वाइब्रेशन है। देखो बड़ा वाइब्रेशन करेगा, बड़ा वाइब्रेशन करेगा और फिर धीरे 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 वाइब्रेशन डैम्प आउट हो जाएंगे। तो यहां पे लार्ज डिस्टरबेंस है ट्रांजिएंट स्टेबिलिटी में, लेकिन धीरे धीरे तो डिस्टरबेंस डैम्प आउट ही हो जाती है यार। और यहां पे काफी स्मॉल डिस्टरबेंस है। समझ आ गया? ये समझ आया दोनों स्टेबिलिटी स्टडी में फर्क, मेनली दोनों के अंदर क्या फर्क आता है, क्लियर हुआ? हाँ भाई, मशीन के लेक्चर प्राइवेट नहीं हो रहे, प्राइवेट क्यों होंगे? सिंक स्टेबिलिटी से कितने मार्क्स तक का आ जाता है यार? दो नंबर तक का क्वेश्चन आ जाता है, और कितने का आएगा? दो से ज्यादा का तो gate में भी नहीं आता कोई सवाल, ठीक है, दो तीन नंबर से ज्यादा क्या आएगा कोई। ये क्लियर हो गया ना, चमक गया भाई सब लोगों को? स्टेडी स्टेट और ट्रांजिएंट क्लियर हुआ या नहीं हुआ, जल्दी से बता दो। स्टेडी स्टेट और ट्रांजिएंट क्लियर हुआ या नहीं, जल्दी बताओ। Is it clear और not? Is it clear और not, tell me everybody. हाँ, मैग्नीट्यूड का फर्क है, मैग्नीट्यूड का फर्क है यार, बिल्कुल। चलो रचना को चमक गया है, आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं भाई। अब देखो यार, जब हम डायनामिक्स ऑफ सिंक्रोनस मशीन पे आते हैं तो डायनामिक्स का मतलब है यार कि मशीन्स के अंदर हमने इलेक्ट्रिकल पार्ट पूरा पढ़ लिया है, लेकिन अब समय आ चुका है कि मैकेनिकल पार्ट पढ़ा जाए। तो मैकेनिकल पार्ट की जो स्टडी होती है, जैसे आप आ, क्या कहते हैं इसके अंदर मैकेनिक्स के अंदर भी पढ़ते हो, तो एक डायनामिक्स होता है, काइनेमेटिक्स होता है। तो डायनामिक्स क्या होता है, जहां फोर्स के बारे में बात की जाती है, ऐसे ही सिंक्रोनस मशीन में जब टॉर्क के बारे में बात की जाती है उसे कहते हैं डायनामिक्स। सुबेंद्रा बेटा टाइम आएगा, आज ही लेक्चर में एक्सप्लेन करूंगा लोड एंगल, रुक जाओ, आएगा उसका भी नंबर, ठीक है, थोड़ा सा सब्र कर लो, बताऊंगा। तो यहां पे हम क्या करेंगे, study of mechanical part of a synchronous machine. लेकिन मैकेनिकल पार्ट को किसमें लेके आना है, इलेक्ट्रिकल फॉर्म में।
और यहां पे मोमेंट ऑफ इनर्शिया को भी चेंज करके किसमें लाते हैं, इनर्शिया कांस्टेंट में। तो बच्चा यहां पे हमें करना क्या है, यहां पे बेसिकली हमें मशीन के मैकेनिकल पार्ट का इलेक्ट्रिकल इक्विवेलेंट बनाना है। यार एक सिंपल सी बात देखो, आप और हम हैं इलेक्ट्रिकल इंजीनियर, हम नोडल, मैश, केसीएल, केवीएल सब चीज समझते हैं। तो जहां कहीं मैकेनिकल सिस्टम्स आने शुरू हो जाते हैं, अपनी जिंदगी थोड़ी सी टफ हो जाती है, वहां हम लोग क्या करते हैं, वहां हम लोग बात करने लगते हैं मैकेनिकल से इलेक्ट्रिकल में ट्रांसफर करने की, यानी मॉडलिंग करने की, कि कैसे एक मैकेनिकल सिस्टम को एक इलेक्ट्रिकल सिस्टम में रिप्रेजेंट किया जा सकता है। वही हम लोग यहां पे करेंगे। अब देखो यार, डायनामिक्स ऑफ सिंक्रोनस मशीन पे अगर आते हैं, सबसे पहले देखो यार, जब रोटर घूमता है तो आपकी स्टोर्ड काइनेटिक एनर्जी कितनी होती है? स्टोर्ड काइनेटिक एनर्जी होती है half J omega S M square, half J omega S M square. आप कहोगे सर ये ओमेगा एस एम क्या है? बेटा ये सिंक्रोनस स्पीड है, सिंक्रोनस स्पीड है। बच्चा कोई भी चीज अगर मूव करती है तो उसके अंदर काइनेटिक एनर्जी होती है, ऐसा थोड़ी है भर के रखा है तेल की तरह। कोई भी चीज घूम रही है तो उसके अंदर काइनेटिक एनर्जी कहते हो ना, तो वही तो मैंने भी बोला है काइनेटिक एनर्जी है रोटर के अंदर। अब रोटर के अंदर है तो स्टोर्ड लिख दिया, ठीक है भाई। ऐसे सोचो ऐसे गाड़ी चल रही है तो उसमें काइनेटिक एनर्जी है ना। अब जब आप ब्रेक लगाते हो उसे रोकने के लिए तो वो काइनेटिक एनर्जी बच्चा आपको डिसिपेट करनी पड़ती है, तब जाके कोई गाड़ी रुक पाती है। यानी गाड़ी के अंदर कोई ना कोई एनर्जी स्टोर्ड थी जिसको जब आपने वेस्ट किया, जिसको जब आपने वेस्ट किया तब जाके वो गाड़ी रुक गई। सेम चीज रोटर के साथ है, रोटर घूम रहा है माने उसके अंदर एनर्जी है। अब रोटर को अगर आप रोकोगे यानी आप उसकी एनर्जी को उससे छीन रहे हो या उसकी एनर्जी को एक्सट्रैक्ट कर रहे हो, ठीक है भाई। ये आ गई काइनेटिक एनर्जी। लेकिन यार समस्या यहां पे एक है कि ये मैकेनिकल टर्म्स में है और मुझे किस टर्म्स के अंदर चाहिए यार, मुझे चाहिए इलेक्ट्रिकल टर्म्स के अंदर। मुझे किसमें चाहिए, इलेक्ट्रिकल टर्म्स के अंदर। तो देखो मैं क्या करता हूं, मैं ये कहता हूं कि थीटा ई जिसका मतलब है थीटा एम, तो अगर आप डेरिवेटिव लो, ले लो दोनों तरफ, ठीक है, ये आएगा।
ये आ गया। अब आप कहोगे सर ओमेगा एस एम और ओमेगा एस में क्या फर्क है यार? ओमेगा एस होता है टू पाई एफ, ठीक है, ये है एंगुलर फ्रीक्वेंसी, एंगुलर स्पीड मत समझना, और ये है एंगुलर स्पीड। एक है मैकेनिकल डोमेन में और एक है इलेक्ट्रिकल डोमेन में, समझ गए? और देखो स्टेबिलिटी में ना सबसे ज्यादा बच्चा जहां फंसता है, सबसे ज्यादा बच्चा जहां फंसता है स्टेबिलिटी के अंदर वो है यूनिट्स, क्योंकि मैकेनिकल इलेक्ट्रिकल चलता रहता है ना, कंफ्यूजन हो जाती है यार। अब अगर ऐसा है भाई, ये रिलेशन है, तो मैं काइनेटिक एनर्जी को कैसे लिख सकता हूं? जे ओमेगा एस एम, या फिर इसको ऐसे लिख लो, तो इसको ना देखो क्या लिख देते हैं, अब ये टर्म एक साथ ले लेते हैं, two by P square omega S into omega S, तो यहां लिख दिया जाता है हाफ एम ओमेगा एस। अब आप कहोगे सर ये एम क्या है, सर ये एम क्या है? तो बेटा एम है इनर्शिया कांस्टेंट। क्या कहलाता है? इनर्शिया कांस्टेंट। कैसे निकालोगे यार? ये हो जाएगा काइनेटिक एनर्जी। अब काइनेटिक एनर्जी होती है मेगाजूल में, ओमेगा एस किसमें होगा? इलेक्ट्रिकल रेडियन पर सेकेंड, तो मेगाजूल सेकेंड पर इलेक्ट्रिकल रेडियन। इसकी ना यार यूनिट पता होनी बहुत ज्यादा जरूरी है, इस पे डायरेक्ट सवाल आ जाता है, ठीक है। यूनिट बहुत बहुत ज्यादा मैटर करती है, आपको यूनिट हमेशा पता होनी चाहिए, ठीक है भाई। चलो आप आगे चलते हैं। इनर्शिया कांस्टेंट समझ आया? दो इनर्शिया कांस्टेंट होते हैं, एक समझा चुका हूं, J into two by P square into omega S. तो हमने मैकेनिकल से किसमें ले आए? इलेक्ट्रिकल में। तो इनर्शिया कांस्टेंट क्या है? एक ऐसी quantity which is proportional to moment of inertia, but it is defined in the electrical domain and my dear friend not in the mechanical domain. Mechanical में डिफाइंड नहीं है, किसमें डिफाइंड है? इलेक्ट्रिकल में। चलो ठीक है, अब देखो क्या होता है, मशीन का जो बेस होता है वो होता है G M V A. Kinetic energy को लिखते हैं G H, where H is the inertia constant. तो एच क्या हो गया, तो इसकी यूनिट क्या हो गई, काइनेटिक एनर्जी मेगाजूल में और जी है एमवीए में। तो ये भी इनर्शिया कांस्टेंट है। जैसा मैंने आपको बताया, जैसा मैंने आपको बताया कि आपकी जो काइनेटिक एनर्जी है उसको लिखने के दो तरीके हैं, एक m की टर्म्स में और एक h की टर्म्स में। दो इनर्शिया कांस्टेंट हो सकते हैं, m और h। दोनों इनर्शिया कांस्टेंट हैं, दोनों इनर्शिया कांस्टेंट की बस क्या है, यूनिट अलग-अलग है, दोनों की यूनिट अलग-अलग है। आदर्श बेटा बिल्कुल सही बात है, एनर्जी की यूनिट जूल होती है, लेकिन एनर्जी को ही तो आप किलो जूल और मेगा जूल में भी लिख सकते हो। अब सिंक्रोनस मशीन प्रैक्टिकली इतनी हाई एनर्जी पे काम करती है कि उसकी यूनिट में क्या लिख देते हैं, मेगा जूल लिख देते हैं। जूल लिखने की क्या जरूरत है, जूल से किलो जूल बना लो, मेगा जूल बना लो, गीगा जूल बना लो, है ना, but mega is a standard unit. अब देखो यार, जीएच अगर काइनेटिक एनर्जी है तो काइनेटिक एनर्जी तो अभी हमने हाफ एम ओमेगा एस लिखी है। अब देखो यार, आप ओमेगा एस को क्या लिख सकते हो, टू पाई एफ लिख सकते हो ना, टू से टू कट जाएगा। अगर बेटा आप पाई की जगह 180 ले लो तो आप ये भी लिख सकते हो, पाई की जगह अगर 180 ले लो तो रेडियन की जगह किसमें चले गए, डिग्री में, है ना, रेडियन की जगह हम आ गए डिग्री के अंदर। इसीलिए मैंने बोला था यार कि यहां पे ना यूनिट्स बहुत मैटर करती हैं, बच्चा कंफ्यूज हो जाता है यूनिट्स को लेके। लेकिन अगर आपने इस टॉपिक के अंदर अपनी यूनिट्स को स्ट्रांग रखा, अगर आपने हर क्वांटिटी की यूनिट पे ध्यान दिया बेटा, तो आपको कोई बीट नहीं कर सकता gate exam के अंदर, ठीक है। अब देखो यहां पे फॉर्मूले याद करने वाले कौन-कौन से हैं, मैं आप लोगों को बता देता हूं। एक तो देखो ये है G H equal to kinetic energy, और एक ये वाला पार्ट है, ये भी आपको याद रखना पड़ेगा। एक आप यहां पे यार ये याद रखोगे, ये वाली क्वांटिटी, ठीक है। M का J से रिलेशन याद रखोगे मोमेंट ऑफ इनर्शिया से, kinetic energy equal to G H, और फिर M और H के अंदर का कन्वर्जन। तो ये बात होती है कि हम लोग कैसे, कैसे हम लोग सिंक्रोनस मशीन की काइनेटिक एनर्जी को इलेक्ट्रिकल डोमेन में लेकर के आ जाते हैं। तो जो moment of inertia mechanical domain में J से दिखाया जाता है, इलेक्ट्रिकल डोमेन में वही चीज M और H से दिखाई जाती है। अब आते हैं यार swing equation पे। ये swing equation क्या है सर? देखो यार, जैसे मैंने यहां पे जनरेटर आपको दिखाया है, जनरेटर के अंदर क्या होता है, दो टॉर्क होते हैं या तीन चार टॉर्क होते हैं वैसे तो। जनरेटर के अंदर क्या होता है, ये जो शाफ्ट टॉर्क है ये जनरेटर के शाफ्ट को घुमाता है उसी की डायरेक्शन में। मतलब ये शाफ्ट टॉर्क कौन लगाता है यार, ये लगाता है प्राइम मूवर। कौन लगाता है? प्राइम मूवर। और ये रोटर को घुमाता है इन द सेम डायरेक्शन। तो हम कह सकते हैं rotor rotates in same direction as T S. फिर टीईएम, ये है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक डेवलप्ड टॉर्क, ठीक है, ये हो गया। अब यार यहां पे हम लोग क्या कहते हैं कि J D square theta by D T square, और पहले ही क्लियर करने के लिए एम लगा रहा हूं, shaft torque minus electric electromagnetic torque minus damping torque. अब आप कहोगे सर ये क्या है? मैंने बस बच्चा इतना बोला है जो आपको ग्यारहवीं में पढ़ाया जाता है कि नेट टॉर्क कितना है। नेट टॉर्क है जो टॉर्क घुमाने वाला है माइनस जो टॉर्क अपोज करने वाला है। यहां पे आपका टीबी मैंने क्या लिया है, TB is the damping torque. जैसे मान लो कि चारों तरफ बॉल बियरिंग से फ्रिक्शन आ गया, चारों तरफ बॉल बियरिंग से फ्रिक्शन आ गया या एयर से फ्रिक्शन आ गया, तो ये अपोज करेंगे मोशन को। बॉल बियरिंग्स हैं, एयर है, ये सब मोशन को अपोज करेंगे और इनके टॉर्क को हमने क्या बोला, डैम्पिंग टॉर्क। ये भी मोशन को अपोज करता है। तो देखो शाफ्ट टॉर्क घुमाने की कोशिश कर रहा है, लेकिन इलेक्ट्रोमैग्नेटिक और डैम्पिंग टॉर्क रोकने की कोशिश कर रहे हैं। अगेन यार प्रॉब्लम बस इतनी सी है, इक्वेशन तो बहुत बढ़िया बन गई भाई, इक्वेशन बहुत बढ़िया बन गई, लेकिन प्रॉब्लम बस इतनी सी है that this is in mechanical domain. इसी इक्वेशन को यार जब इलेक्ट्रिकल में लाते हैं तो कहते हैं swing equation. तो swing equation बेटा कोई नई इक्वेशन नहीं है, कोई बहुत बड़ा इनोवेशन आविष्कार नहीं है। ये क्या है? ये बेसिक मैकेनिक्स की इक्वेशन को उठा के इलेक्ट्रिकल में कन्वर्ट कर दिया है और उसको नाम दे दिया है swing equation. अब देखो कैसे करेंगे इलेक्ट्रिकल में। हमें सबसे पहली चीज ये पता है, ठीक है, एक तो हमें ये पता है टू बाई पी तो कांस्टेंट है ना, लेकिन यार देखो अभी भी राइट हैंड साइड पे तो टॉर्क ही है और टॉर्क तो मैकेनिकल होता है। अब एक खास बात सुनना यार, इग्नोर टीबी और डैम्पिंग टॉर्क। अब आप कहोगे सर ये बात तो सही नहीं है, ऐसे कैसे आप इग्नोर कर दोगे कुछ भी। देखो यार मैंने आपको स्टेबिलिटी के शुरुआत में ही बताई एक बात कि यहां रोटर का एंगल ऑसिलेट करता है, ऑसिलेट करके बच्चा अगर वो सेटल हो गया तो then it is a stable system, settle नहीं हो पाया then it is a unstable system. चमका चमका। तो बेटा अगर ऑसिलेशन आ रही है तो डैम्पिंग टॉर्क ऑसिलेशन को खत्म करेगा, और हम तो हमेशा क्या करते हैं, वर्स्ट केस एनालिसिस। हम क्या करते हैं, वर्स्ट केस एनालिसिस, और वही वर्स्ट केस एनालिसिस करने के लिए जो चीज मशीन को स्टेबल बनाए उसे इग्नोर करना पड़ेगा, उसे इग्नोर करना पड़ेगा। यहां आपका डैम्पिंग टॉर्क ऑसिलेशन को खत्म करने का काम कर रहा है, इसीलिए आपको उसे इग्नोर करना पड़ेगा, आपको उसे इग्नोर करना पड़ेगा। चमका भाई सब लोगों को ये बताओ यहां तक चमका कि नहीं चमका, क्योंकि आगे मैथमेटिक्स है यार। अगर यहां तक कंसेप्ट क्लियर हो गया इसका मतलब है आप swing equation बहुत आसानी से समझ सकते हो। जल्दी से मुझे बताओ मेरे सब बच्चों को चमक गया?
रचना को तो चमक गया भाई, बाकी लोग क्या कर रहे हैं, बाकी लोग भी बताएं भाई, ऐसे सुस्ती से मत बैठा करो यार। बहुत अच्छा कंसेप्चुअल टॉपिक है स्टेबिलिटी, अगर ढंग से पढ़ोगे बहुत चीजों का जवाब मिलेगा यहां पे। मतलब ये समझ लो ये सिंक्रोनस मशीन का कुंभ के मेले में खोया हुआ भाई है, क्योंकि सिंक्रोनस मशीन बिना स्टेबिलिटी वाला चैप्टर पढ़े अधूरी है। क्यों अधूरी है? वहां इलेक्ट्रिकल पार्ट तो कवर कर लिया है, लेकिन मैकेनिकल तो छोड़ आए हैं, मैकेनिकल यहां कवर करेंगे। ठीक है, चलो बहुत बढ़िया। तो ये हम लोग क्यों कर रहे हैं? Because damping reduces oscillation and makes the system stable, makes system stable. तो हम क्या कर रहे हैं भाई? हम कर रहे हैं worst case analysis. We are doing the worst case analysis. अब देखो यार, यहां तक अगर हमें बात समझ आ चुकी है तो अब मैं क्या करता हूं, अब मैं ये कहता हूं, देखो ये आ चुका था ना हमारे पास, ये आ चुका था बढ़िया तरीके से यार। अब टॉर्क तो देखो मैकेनिकल पार्ट है ना, torque is a mechanical quantity, लेकिन पावर एक ऐसी क्वांटिटी है जो इलेक्ट्रिकल में भी पढ़ी जाती है और मैकेनिकल में भी पढ़ी जाती है। Torque is a mechanical quantity but, but power is a quantity that can be studied in electrical as well as mechanical. तो अगर ये टॉर्क को मैं कन्वर्ट कर दूं पावर में तो मेरा काम हो जाएगा। तो मैं क्या कहता हूं, टॉर्क इनटू स्पीड पावर होता है, तो multiply both sides by omega S M. अब आप कहोगे सर ओमेगा एस क्यों नहीं? क्योंकि बेटा टॉर्क इनटू स्पीड पावर तो होता है, किस डोमेन में? मैकेनिकल डोमेन में। मैकेनिकल डोमेन में तो बेटा जब टॉर्क मैकेनिकल है तो स्पीड भी तो मैकेनिकल लोगे, स्पीड भी तो मैकेनिकल लोगे। तो यहां पे क्या आ गया? अब देखो टॉर्क इनटू स्पीड क्या हो गया, ये हो गया पी एस माइनस पी ई। देखो मैंने दिखाया भी है, इनपुट पावर है पी एस और आउटपुट पावर है पी ई, इनपुट है पी एस और आउटपुट है पी ई। अब ओमेगा एस एम को तो मैंने अभी लिखना बताया था कि two by P omega S लिखते हैं, जिससे कि ये टू बाय पी का स्क्वायर बन गया।
अब यहां देखो इस एक्सप्रेशन के अंदर यार सारी क्वांटिटी, सारी क्वांटिटी इलेक्ट्रिकल डोमेन में है। ये जो पहली टर्म है ये अभी पीछे डिफाइन करके आए हैं, M, M is the inertia constant, ठीक है। तो बेटा ये होता है फर्स्ट वर्जन swing equation का। ये क्या होता है? First version of swing equation. अब यहां पे थीटा ई क्या होता है? ये थीटा ई क्या होता है? ये होता है rotor angle, rotor angle from stationary axis. देखो यार रोटर तो घूम रहा है ना, रोटर तो घूम रहा है, तो रोटर का एंगल एक स्टेशनरी ऑब्जर्व के, ऑब्जर्वर के रेस्पेक्ट में, मान लो मैं खड़ा हूं यहां पे और रोटर गोल गोल घूम रहा है, तो रोटर कितना एंगल बना रहा है मेरे रिस्पेक्ट में, यानी मैं अगर रोटर को देखूं तो मुझे कितना एंगल नजर आएगा, that is called as the rotor angle, ठीक है, रोटर एंगल। ये बात क्लियर है? अमृत बेटा पावर मैकेनिकल और इलेक्ट्रिकल दोनों में ही डिफाइंड है। क्या आप इलेक्ट्रिकल सर्किट में पावर नहीं पढ़ते हो? बताओ, पढ़ते हो ना बेटा? तो पावर को ये तो नहीं कह सकते power is a mechanical quantity, power is a mechanical as well as a electrical quantity. और जनरेटर एक ऐसी डिवाइस है जो मैकेनिकल पावर को इलेक्ट्रिकल में कन्वर्ट करता है, तो आप ये भी कह सकते हो जो मैकेनिकल पावर आएगी वही इलेक्ट्रिकल पावर बनके बाहर जाएगी। ठीक है भाई, चलो तो ये थीटा ई समझ आया। जैसे मान लो मैं स्टेशनरी हूं, अब ये मेरा रोटर है जो घूम रहा है, ये रोटर है जो घूम रहा है, तो अब मुझे इसका एंगल कितने टाइम पे क्या दिख रहा है, दैट इज थीटा ई। ठीक है, तो इसका एंगल मुझे क्या दिखेगा, दैट इज थीटा ई। अब देखो इसको और बेहतर तरीके से समझने के लिए क्या करते हैं, देखो ये रहा एक फिक्स्ड रेफरेंस, एक फिक्स्ड रेफरेंस, एक एक्सिस है आपकी, एक एक्सिस है आपकी सिंक्रोनसली रोटेटिंग फ्रेम, यानी ये कितनी स्पीड से घूमती है, ओमेगा एस से। एक ऐसी एक्सिस जो ओमेगा एस से घूमती है, और बेटा ये है रोटर एक्सिस और रोटर घूमता है ओमेगा से। अब आप कहोगे सर ये बात गलत है, सिंक्रोनस मशीन का रोटर घूमता है ओमेगा एस से, बिल्कुल जायज बात कह रहे हो, लेकिन बेटा जब डिस्टरबेंस डालते हैं, जब डिस्टरबेंस डालते हैं ना तो रोटर की स्पीड सिंक्रोनस नहीं रह जाती, वो डेविएट कर जाती है, कभी सिंक्रोनस से ज्यादा तो कभी सिंक्रोनस से कम।
तो गुरजीत बेटा उसका जो एंगल होगा वो टाइम के साथ बदलेगा ना। अगर देखो कोई भी बॉडी मूव करती है तो उसकी पोजीशन टाइम का फंक्शन होती है, ऐसे ही कोई बॉडी अगर रोटेट करेगी तो उसकी पोजीशन टाइम का फंक्शन होगी, जब तो टाइम के रिस्पेक्ट में डेरिवेटिव आ रहा है। तो अब देखो यार, delta T is rotor angle from synchronously rotating axis, from synchronously rotating axis. ठीक है भाई, अब डेल्टा टी जो है वो सिंक्रोनसली रोटेटिंग एक्सिस से है। अब मैं ये कहता हूं कि fixed reference, fixed reference is position of rotating axis at t equal to zero, यानी रोटेटिंग एक्सिस जो है ना t इक्वल टू जीरो पे फिक्स्ड रेफरेंस के अलोंग थी। Position of rotating axis is omega s into t. देखो रोटेटिंग एक्सिस आपकी घूम रही है ओमेगा एस से, तो वो टी टाइम में कितना घूम चुकी होगी, ओमेगा एस इंटू टी। दिमाग लगाओ, अगर कोई 10 मीटर पर सेकंड से चल रहा है तो एक सेकंड में कितना चलेगा, 10 मीटर। ऐसे ही अगर कोई ओमेगा एस से घूम रहा है तो टी टाइम में कितना घूमेगा, टी टाइम में कितना घूमेगा, omega S into T, omega S into T. Gayatri बेटा ओमेगा लेस देन भी हो सकता है, ओमेगा एस से ज्यादा भी हो सकता है, तो ये डिस्टरबेंस के कारण है। बट जब स्पीड बदलेगी तब आप ये कह सकते हो इंडक्शन मशीन जैसा बिहेवियर होगा, बट कम होगी स्पीड या ज्यादा होगी वो तो डिपेंड करता है, हमेशा कम या हमेशा ज्यादा नहीं होती है। तो अब देखो यार, इस फिगर से अगर देखा जाए, theta E is omega S T plus delta, तो अब मैं लिखता हूं d theta E by D T is omega, is omega.
तो आपको यहां से क्या सीखना है, यहां से आपको यह याद रखना है d delta by D T is omega minus omega S. और यहां पे ना डेल्टा आपका इलेक्ट्रिकल एंगल है, मैकेनिकल एंगल नहीं है, कभी मैकेनिकल समझ लो। डेल्टा वगैरह सारे एंगल इलेक्ट्रिकल होते हैं। और ये जो दोनों स्पीड है ये भी किसमें है, इलेक्ट्रिकल रेडियन पर सेकंड में, कुछ भी मैकेनिकल में नहीं है। अब आप पूरी तरीके से किसमें आ चुके हो, इलेक्ट्रिकल में। अब यार इसको एक बार और डिफ्रेंशिएट अगर कर दें इस इक्वेशन को, तो ये बनेगी d square theta E by D T square. अगर डेरिवेटिव लिया ओमेगा एस का तो जीरो, ये बन गया d square delta by D T square. अब अगर यहां डाल दोगे d square theta E by D T square, परिचय बेटा ओमेगा कांस्टेंट नहीं है, ओमेगा रोटर की स्पीड है वो समय के साथ बदल सकती है, सिंक्रोनस स्पीड फिक्स है, ओमेगा एस को कोई नहीं बदल सकता, लेकिन ओमेगा को बदला जा सकता है। ठीक है, तो अब यहां से आपकी swing equation क्या बनेगी, यहां से बनेगी ये, ये होती है आपकी एक्चुअल swing equation. ठीक है, यहां पे m क्या हुआ और पावर किसमें है, मेगावाट में। यार अब m की तो आपको पता है ना वैल्यू, h में भी लिख सकते हो, तो G H by pi F. अब अगर आप यार g को राइट हैंड साइड ले जाओ, g क्या था याद करो, मशीन का बेस था, पावर को अगर एमवीए बेस से डिवाइड कर दिया तो ये पावर किसमें कन्वर्ट हो जाएगी, पर यूनिट में। किसमें कन्वर्ट हो जाएगी मेरे भाई, पर यूनिट में। ठीक है, अब इसके अलावा यही इक्वेशन लिखने का एक और तरीका भी हो सकता है। पाई की जगह अगर 180 लिखें पाई की जगह अगर 180 लिखें तो भी बात बन सकती है, ठीक है। तो लेकिन यहां पे जो होगा ना डेल्टा, ये इलेक्ट्रिकल डिग्री में होगा, और बेटा यहां पे जो डेल्टा होगा वो इलेक्ट्रिकल रेडियन में होगा। ये दोनों में मेजर फर्क है, ये दोनों में मेजर फर्क है, ठीक है। ये बात क्लियर हो गया। Why is rotor axis leading the stator axis? यार ये डायग्राम थोड़ा सा रैंडमली बनाया हुआ है, ऐसा मत सोचना कि कोई लीड कर रहा है या लैग कर रहा है, ये थोड़ा सा, अ, रैंडमली ड्रॉ किया हुआ है, ठीक है, इसके ऊपर मत जाना। क्लियर है? चलो, तो ये swing equation की फॉर्म्स हैं यार जो हमें पता होनी चाहिए, 1 2 एंड 3। अच्छा एक बात मैं आपको और बता दूं यार, बहुत बार आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है एंगुलर मोमेंटम का, तो जब ये टर्म दिखे ना आपको एंगुलर मोमेंटम, ये कुछ भी नहीं है यार, ये फर्जीवाड़ा है, ये एम ही होता है। एंगुलर मोमेंटम आपका एम ही है और कुछ नहीं है। अब इसके अलावा यार एक बात मैं आपको और बता दूं, एक बात मैं आपको यहां पे और बता दूं कि ये जो डी स्क्वायर डेल्टा है, D square delta by D T square है, ये रोटर एक्सेलरेशन है। ये क्या है? रोटर एक्सेलरेशन है। तो यार रोटर एक्सेलरेशन है ना, तो यहां पे क्वेश्चन कैसा बन सकता है, यहां न्यूटन इक्वेशन ऑफ मोशन पे भी बात की जा सकती है। कैसे? यानी आपसे निकलवा सकता हूं स्पीड कुछ समय के बाद या फिर एंगल कुछ समय के बाद, तो ये बातें भी हो सकती हैं। देखो एज एन एग्जांपल, if alpha, तो कुछ समय के बाद रोटर एंगल क्या होगा? तो यार देखो अगर डेल्टा आपका इलेक्ट्रिकल रेडियन में चल रहा है तो आपको अल्फा भी किसमें लेना पड़ेगा, electrical radian per second square में। अगर डेल्टा आपका डिग्री में है, डेल्टा अगर डिग्री में है तो अल्फा भी फिर किसमें निकालो, electrical degree per second square. ये तो हो गई एंगल की बात। अब आप ये भी कह सकते हो omega equal to omega naught plus alpha T. 2 pi से डिवाइड कर दो तो F equal to F naught plus alpha by 2 pi T. तो यहां से मैं आपसे कुछ समय बाद फ्रीक्वेंसी भी पूछ सकता हूं।
समझ में आ रही है मेरी कहानी? यहां पे, यहां पे मैं आपसे फ्रीक्वेंसी भी पूछ सकता हूं, लेकिन यहां अल्फा किसमें लेना है? Electrical radian per second square, electrical radian per second square. ठीक है, ये बात क्लियर हो गया। आर्मेचर रिएक्शन का स्टेबिलिटी पे क्या इफेक्ट होता है? बेटा आर्मेचर रिएक्शन का स्टेबिलिटी पे एज सच डायरेक्टली कोई इंपैक्ट नहीं होता है, बट बात यह आती है कि आप कौन सी स्टेबिलिटी की बात कर रहे हो, क्या ट्रांजिएंट की या फिर स्टेडी स्टेट की, समझ रहे हो, समझ रहे हो? लेकिन आशुतोष मेरे भाई इस चीज का कोई बेसिस भी तो बताओ सवाल का, कि अचानक से out of the box randomly एक सवाल आ जाता है कि सर आर्मेचर रिएक्शन से क्या होगा, समझ रहे हो? देखो क्या होता है, किसी भी मशीन को काम करने के लिए दो मैग्नेटिक फील्ड चाहिए, एक तो आर्मेचर और एक फील्ड। तो बेटा आर्मेचर और फील्ड जितना टाइटली एक दूसरे से लिंक्ड है, जितना कपल्ड है, उतना ही एक मशीन बेहतर काम करती है। लेकिन इसमें एक नुकसान भी होता है कि अगर एक फील्ड में कोई वाइब्रेशन, कोई फ्लक्चुएशन आया तो वो दूसरे में भी रिफ्लेक्ट होता है, फिर वो दूसरे में भी रिफ्लेक्ट होता है, दैट इज द ड्रॉबैक. ठीक है, तो आप ये कह सकते हो अगर आर्मेचर रिएक्शन और फील्ड वाइंडिंग की फील्ड आपस में बेहतरीन तरीके से कपल्ड हैं तो then it will lead to, then it will lead to reduction in stability, क्योंकि vibration in one will be carried over to the other. और ये कोएफिशिएंट ऑफ कपलिंग के अंदर पढ़ाया भी जाता है सिंक्रोनस में। अब देखो यार, मैं आपको यहां पे और क्या बताने वाला था, ये फ्रीक्वेंसी हो गया, ये डेल्टा हो गया। हाँ, कई बार ना अल्फा के अंदर यूनिट ऐसी पूछ लेते हैं आरपीएम पर सेकेंड, तो कैसे निकालोगे? पहले जैसे आपने अल्फा निकाला electrical radian per second square में, मान लो ये अल्फा वन है। अब इसको आरपीएम पर सेकेंड में कैसे करें, ध्यान देना, आरपीएम पर सेकेंड में कैसे करें। सबसे पहले क्या करो, अल्फा वन इंटू क्या करें भाई, इलेक्ट्रिकल रेडियन से बेटा पहले मैकेनिकल रेडियन में जाना पड़ेगा। कैसे जाओगे, कैसे जाओगे? One electrical radian is equal to two by P mechanical radian. अब रेवोल्यूशन में कैसे जाओगे, टू पाई रेवोल्यूशन का मतलब होता है, सॉरी टू पाई रेडियन का मतलब वन रेवोल्यूशन। अब यहां पे रेवोल्यूशन बाय सेकंड को ऐसा लिख दोगे one by sixty minute into second, तो सिक्सटी आ जाएगा ऊपर।
ये बन गया। तो मैं बता रहा हूं ना, यहां पे यूनिट से बहुत खेला जाता है, यहां पे यूनिट से बेटा बहुत खेला जाता है, तो यूनिट्स पे खासा ध्यान देना बहुत जरूरी है, खासा ध्यान देना बहुत जरूरी है। One electrical radian is two by P mechanical radian. ये मत कहना सर पी बाई टू होता है, वन वाले केस में, वन वाले केस में अलग हो जाती है कंडीशन। अच्छा देखो, इसका स्क्रीनशॉट लेके रख लो, क्योंकि ये notes में इंक्लूड नहीं होगा, ये बीच में मैंने ब्लैक स्क्रीन इंसर्ट करके आपको पढ़ाया है, तो ये notes में आपके नहीं आएगा, इसीलिए इसका स्क्रीनशॉट लेके रख लो, ठीक है। जिस किसी बच्चे को जरूरत है अभी के अभी इसका स्क्रीनशॉट ले ले और फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं, ठीक है भाई। ले लिया सब लोगों ने स्क्रीनशॉट, आगे बढ़े, चलो देन लेट्स मूव फॉरवर्ड, और नहीं लिया तो पीछे करके ले लेना। चलो अब यार देखो, हमें swing equation क्लियर हो गई, मैंने आपको बता दिया कैसे कैसे इसको लिंक किया जाएगा न्यूटन इक्वेशन ऑफ मोशन से, यह भी मैंने आपको बता दिया न्यूटन इक्वेशन ऑफ मोशन से कैसे लिंक करेंगे, ठीक है। तो ये वाला टॉपिक कल कराऊंगा, दो ऑल्टरनेटर पैरेलल और दो ऑल्टरनेटर सीरीज वाला। इसमें मैं आपको कल क्या बताऊंगा कि जब एक से अधिक ऑल्टरनेटर होते हैं तो कैसे उन्हें एक सिंगल ऑल्टरनेटर से रिप्रेजेंट कर देते हैं, कैसे दो या दो से ज्यादा ऑल्टरनेटर को एक ऑल्टरनेटर में लाया जाता है, ये कल देखेंगे। तो आज टाइम आ चुका है बच्चों क्विज का, आज टाइम आ चुका है क्विज का, तो जल्दी से यार लिख दो सब लोग let's crack it, let's crack it लिख देंगे मेरे सभी बच्चे, क्योंकि अब आ रही है क्विज। अब हम लोग देखने वाले हैं तीन question with with just 15 second, with just 15 second timer. Come on everybody, come on. चलो रेडी है ना सभी लोग? And here is your first question. But अभी मैं देख रहा हूं लेट्स क्रैक इट आया ही नहीं है, अब आना शुरू हुआ है। अरे आरपीएम में भी तो रेवोल्यूशन पर मिनट ही है मंथन बेटा, आया तो डिनोमिनेटर में ही, न्यूमरेटर में थोड़ी चला गया, बीच में पी भी तो आया। चलो first question, steady state stability is related to small disturbance and transient related to large, true और फॉल्स? ट्रू और फॉल्स? चलो भाई अंशु बेटा, डिप्लोमा तो मैंने देखो किया नहीं, तो इसलिए I don't have much idea कि आपके डिप्लोमा का सिलेबस क्या होता है। मैंने gate निकाला है, बीटेक किया है, तो मैं उसी रिलेटेड आपका सिलेबस कवर कराता हूं। अब ये साथ-साथ इंजीनियरिंग में भी काम आ जाता है, वो अलग बात है, ठीक है। चल अगला सवाल, develop torque opposes the rotation of synchronous motor, true और false? Develop torque opposes the rotation of synchronous motor, true और फॉल्स? चलो जल्दी से भाई, And the time is over, that is false. देखो जनरेटर के अंदर सपोर्ट करता है शाफ्ट टॉर्क, रोटेशन को सपोर्ट करता है शाफ्ट टॉर्क और रोटेशन को अपोज करता है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक टॉर्क। मोटर के अंदर सपोर्ट करता है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक टॉर्क और अपोज करता है लोड टॉर्क। ठीक है, ये वाला फॉल्स है। चलो लास्ट क्वेश्चन, ये वाला gate के अंदर आया था भाई, ये वाला क्वेश्चन gate में आया था, जल्दी से बता दो। रोटर एंगल डेल्टा क्या होता है swing equation में? रोटर एंगल डेल्टा क्या होता है swing equation में? चलो वापस से और 15 सेकंड दे दिए मैंने आपको। I have given you again 15 seconds, come on. What is the rotor angle delta? क्या आएगा? 3 2 1 and the game is over. तो आंसर इज सी। नहीं नहीं नहीं, हाँ डी, आंसर इज डी। ठीक है, आंसर इज डी। रोटर का angle with respect to synchronously rotating axis. पहला कह रहा है स्टेटर का एंगल, स्टेटर का नहीं होता बेटा, रोटर का एंगल होता है with respect to synchronously rotating axis. Rotor का देखना है, स्टेटर का नहीं। ठीक है, ये क्वेश्चन gate में आया था। देखो बेसिक डेफिनेशन से भी सवाल आ जाता है, इसीलिए ध्यान दिया करो। तो भाई आज के लिए इतना ही रखेंगे, बाकी बातें हम लोग करेंगे कल। तो देखो आप लोगों को यह बताना जरूरी है कि एक हमारा बैच स्टार्ट हो रहा है मंडे से प्लस पे gate 2022 के लिए, जिसमें बेटा आप एनरोल कर सकते हो यूजिंग द कोड Ankit ESE। और मेरे बच्चे इसके अंदर आपको मिलने वाले हैं सारे टॉप एजुकेटर, इंडिया के सारे टॉप एजुकेटर आपको एक साथ मिलने वाले हैं, एक साथ आपको मिलने वाले हैं। 21 दिसंबर से स्टार्ट हो रहा है gate 2022 का पूरा सिलेबस अलॉन्ग विद रिवीजन कराया जाएगा। इसमें Hafiz sir, Vishal sir, Kamesh sir, Shankar sir, मैं, सुरेश सर, सारे टीचर, अजय सर भी आपको एक साथ मिलेंगे। और बेटा 2023 के लिए भी बैच स्टार्ट हो रहा है, 2023 के लिए भी बैच स्टार्ट हो रहा है प्लस पे, जिसमें आप कोड लगा के आ सकते हो Ankit ESE, Ankit ESE, ये कोड लगाओ and you can become a part of the plus subscription. और वहां पे बेटा आपको best content, best intent, best guidance आपको एक साथ मिलती है। 21 से चालू हो रहा है बेटा, दो ही दिन रह गए हैं, मिस नहीं करना है, एक भी क्लास फर्स्ट क्लास से अटेंड करनी है, उसके लिए अभी से ज्वाइन करें।
और हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं एक special class series know your basics. तो जो भी मेरे बच्चे gate 2022 टारगेट कर रहे हैं, ये सारी स्पेशल क्लास अटेंड करना बहुत जरूरी है बेटा। इसके अंदर आपको हर सब्जेक्ट का बेसिक दिया जाएगा, हर सब्जेक्ट की स्ट्रेटेजी दी जाएगी, ओवरऑल Electrical Engineering के बारे में बताया जाएगा। ये सब चीजें, ये सब चीजें आपको बताई जाएंगी in case of know your basic, know your basic. Amrit बेटा लास्ट लेक्चर में समझाया मैंने अर्थिंग और ग्राउंडिंग में फर्क। अब देखो अंकित ईएसई कोड से बेटा 1 ईयर का आपका फीस लगेगा 27,225, 1.5 ईयर 34,650 और बच्चा 2 ईयर 39,600। इसके अलावा अगर आइकॉनिक लेते हो तो अंकित ईएसई से 1 ईयर का फीस होगा 45,225, 2 ईयर का होगा 66,600। आइकॉनिक में आपको एक टॉपर के साथ पढ़ने मिलेगा, वो टॉपर आपको day in day out guide करेगा कैसे तैयारी करनी है, बाकी टीचर्स से भी पर्सनल अटेंशन मिलेगा। और इसके अलावा बेटा आपके सारे डाउट भी सेम डे क्लियर किए जाएंगे, स्टडी मटेरियल भी एडिशनल दिया जाएगा। विनोद बेटा ESE 2021 का बैच 7 दिसंबर को लॉन्च हुआ था, अब इसके बाद जैन और फेब में लॉन्च करेंगे। 7 दिसंबर को निकले, अभी 10 दिन हुए हैं। If you still want to become a part of plus, you can be and you can prepare for ESE 2021 as well. और वहां सौरभ पांडे सर आपको पढ़ाने वाले हैं नॉन टेक्निकल। अब यार देखो मेरी Unacademy प्रोफाइल है अंकित 2047, आप इस प्रोफाइल को फॉलो करें और इस स-, मेरे जितने भी फ्री क्लास होते हैं उसका नोटिफिकेशन आपको ऑटोमेटिक फोन पे आ जाएगा। और मुझसे पर्सनली जुड़ना चाहते हो तो यार मेरे टेलीग्राम चैनल पे आ जाओ, मैं यहाँ पे आपको क्लास के पीडीएफ, इसके अलावा क्लास के नोटिफिकेशन, कोई भी न्यू बैचेस आते हैं, सब इंफॉर्मेशन आपको एक जगह मिलेगी। अब हमारे अदर चैनल से भी जुड़ सकते हो, जैसे मैकेनिकल वाले दोस्तों को बताओ, सिविल, कंप्यूटर साइंस, तेलुगु का चैनल है, जेई एग्जाम्स का चैनल है, पाठशाला जंक्शन, इतने सारे चैनल हैं, एक एक बार विजिट करो and whichever seem suitable to you become a part of it. So thank you everybody, thank you, thank you, thank you. अब बेटा मिलेंगे शाम 8:30 बजे, अभी से 25 मिनट बाद हम मिलने वाले हैं स्पेशल क्लास में, जिसका लिंक अवेलेबल होगा मेरे टेलीग्राम चैनल पे, और मैं क्वेश्चन लगवाऊंगा आपको मशीन, power system, पावर इलेक्ट्रॉनिक्स के। तो 8:30 बजे जुड़ना मत भूलना, लिंक आपको मिलेगा टेलीग्राम चैनल पे। अगर वो आपसे इनवाइट कोड मांगे तो लिख देना अंकित ESE। Thank you. और इस वीडियो को लाइक जरूर करके जाना यार, अपने सभी दोस्तों से शेयर करना, अपने कॉलेज में शेयर करना। और अगर इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो गुनाह कर रहे हो मेरे दोस्त, वो लाल वाला बटन दबा दो और इस चैनल की घंटी बजा दो। Thank you, good night.